जिले में क्रायम रुकने का नाम नहीं ले रहा है। उत्तर प्रदेश सरकार ने क्रायम पर पूरी तरीके से कंट्रॉल करने की नियस से कई कठोर कदम उठाए मगर अभी भी क्रायम कंट्रॉल में नहीं हो रहा है। आपको बता दें कि घटना थाना बेवर्चित के महला ब्रह्मा नान का है जहां पर रातरी नौ बजे कुछ लोग प्रदीप चक एक खाली प्लाट में जुआ खेल रहे थे। जिस पर प्रदीप के भाई अकलेश ने मना किया तो सलमान अर्वाज आमेर पोत्रगड अलताब बा एक अज्यात ने अकलेश को मारना पीटना सुरू कर दिया। अकलेश ने जानकारी देते हुए बताया कि मेरे सर पर चाकूबा एट से बार किया जिससे मौके पर ही में बिवोस होकर गिर पड़ा। चीक पुकार सुनकर उनके भाई प्रदीप राजदीप रवी दौल कर आए आनन फानन में अकलेश को बिवोसी की अवस्ता में उठा कर स्वास्ति सम्दाएं बेवर ले गए उसके बाद बहां से उसे जिलाचिकत साले में पूरी रेफर कर दिया गया। सुचना पाकार मौके पर पहुँचे सीओ बेवर पुलिस बलके साथ आरोपी के घर पर दबिस दी तो आरोपी मौके से फरार हो चुके थे। पुलिस ने मुकदमा पंजे करत कर पुलिस आरोपी की तलास में जुट गई है। कौन को ना तो ना पालम जाने की तो फिरे लगए जो अब बेर चुए पर दाने की तो टो ऑन भी गश्चेट्र के घर जमेवर पर लाटि कर दिए हैं। पाट उविवार पेट साथ मरकल नाएंगे इत्री आसमेगे एनके लोग मुच्छावर होने लेगी आंके वज़ाइद वाने जो इनलवाइस अपने हैं पता राइस पहोते ही पीड मारी है तो भीड मारी हम जुब हो लोग तो